इंदोर के नवनिर्वाचित सांसद शंकरलालवानी और महापौर मालिनी गौर ने प्रदेश सरकार पर शतिपूर्टी की राशी ना देने का गंभीर आरूप लगाया है साथी नौर के विकास कारियों में धीमेपन का जिमिदार प्रदेश सरकार को ठहराते हुए जम कर निशान असाधा है देखे इस रिपोर्ट में मध्रदेश में कॉंग्रिस की सरकार बनने के बाद से भाजपा नेताओं द्वारा सरकार पर आरूप प्रत्यारों का सिलसला लकातार चारी है इसी कड़ी में महापाउर का कहना है कि फिछले तीन महा से प्रदेश सरकार की तरफ से आने वाली शतिपूर्ती की राशी नगर निगम को नहीं मिली है जिसके कारण नगर निगम अपने कई कामों को नहीं कर पा रहा है जिसमें ठेकेदारों का भुकतान सबसे अहम है वही ठेकेदारों को अपने पिछले कारियों का भुकतान समय पर ना होने के कारण उन्होंने मौजुदा चल रहे कामों में धलाई बरतना शुरू करती है क्योंकि उनके पास परियाप्त राशी की कमी है वही नव निर्वाचित सांसत शंकरलालवानी ने भी राजी सरकार पर रिंदौर नगर निगम के अंदेखी का आरोप लगाया है वो चूकि वहां का ब्रीज का निर्मान ठेकेदार की गलती से लेट चल रहा है वो समस्या वाजीब है और सभी लोगों ने जिस प्रकार से हमको कांग्रेस की सरकार जो पेशा नगर निगम को आना चाहिए वो बराबर नहीं दे रही मंतली क्षति पूर्ती का पेशा तीन महीने हो गए तो कहीं न कहीं ठेकेदार को पेमेंट करने में दिक्कत आती है और ठेकेदार काम बीच में रोग देता है तो यह कांग्रेस सरकार की नाकामी है और लगातार हमको परेशान किया जा रहा है जो अमरत योजना समार सीटी और स्वाच्छ भारत मिशन में जो काम चल रहे उसका पेशा हमको केंदर सरकार से आ रहा है कुछ हिस्सा प्रदेश सरकार को देना होता है लेकिन वो पेशा बिल्कुल नहीं आ रहा जितना पेशा रहा उसमें हम काम कर रहे तो जो नगर निगम को जो राशी मिलने वाली जो नगर निगम को राशी मिलने वाली जो नगर निगम को राशी मिलती है वो राशी नहीं दे रहे तो अनुदान की तो बात ही दूरे मध्यपजे सरकार का नगर निगम को लेकि एक दोरा मापदंड है जो राशी नगर निगम पूरी सरकार निगम को मिलने वाली शतिपूर्थी की राजशी का भुपता ना होने से इंदौर नगर निगम के काम थप पड़े हैं पहराल इंदावों में कितनी सच्चाई है यह शोध का विशय है प्यूर रिपोर्ट, MP News and All